आज हम सीखेंगे रूलर और परकार के प्रयोग से लंब और लंब समद्विभाजक कैसे खींचे जा सकते हैं। दी हुई रेखा पर स्थित किसी बिंदु से होकर गुजरता लंब खींचने के लिए ज्यामिति में अक्सर रूलर और परकार का प्रयोग किया जाता है। चलिए इसकी विधि समझें। पहला चरण, मान लीजिए हमें रेखा M दी गई है जिस पर बिंदु P अंकित है। दूसरा चरण, हम परकार को सुविधाजनक दूरी के लिए खोलेंगे, इसका नुकीला सिरा P पर रखेंगे, यानी कि P को केंद्र मानेंगे और रेखा M को बिंदु E और F पर काटता चाप खींचेंगे। तीसरा चरण, फिर हम परकार का नुकीला सिरा E पर रखेंगे और EP से अधिक दूरी परकार में लेकर चाप खींचेंगे। परकार में ली गई दूरी में परिवर्तन किए बिना हम F से चाप खींचेंगे जो E से बनाए चाप को बिंदु Q पर काटे। चौथा चरण, अब हम बिंदु P और बिंदु Q से होकर गुजरती रेखा PQ खींचेंगे। रेखा PQ रेखा M पर लंब है। अब यहाँ देखिए, यहाँ रेखा L दी गई है और बिंदु A दिया गया है जो रेखा पर नहीं है। जरा सोचिए, हम इस बिंदु से रेखा पर लंब कैसे बना सकते हैं? चलिए हम बताते हैं। लंब खींचने के लिए यहाँ हम रूलर और परकार का प्रयोग करेंगे। पहला चरण, हमें रेखा L दी गई है जिसके बाहर बिंदु A है। दूसरा चरण, A को केंद्र मानकर हम सुविधाजनक त्रिज्या का एक चाप खींचेंगे जो रेखा L को बिंदु S और T पर प्रतिच्छेद करते हैं। तीसरा चरण, परकार में ली गई दूरी में परिवर्तन किए बिना हम बिंदु S और T से बिंदु A के दूसरे तरफ एक दूसरे को काटते चाप खींचेंगे। इनका प्रतिच्छेदन बिंदु है B। चौथा चरण, अब हम बिंदु A और B से जाती हुई रेखा खींचेंगे। यहाँ रेखा AB रेखा L पर लंब है। अब चलिए जानते हैं एक रेखाखंड का लंब समद्विभाजक यानी perpendicular bisector कैसे बनाएं। रेखाखंड का लंब समद्विभाजक खींचने के लिए हम रूलर और परकार का प्रयोग करेंगे। पहला चरण, मान लीजिए हमें रेखाखंड AB दिया गया है और हमें इसका लंब समद्विभाजक खींचना है। दूसरा चरण, हम परकार का नुकीला सिरा A पर रखेंगे और परकार को रेखाखंड AB के आधे से अधिक दूरी के लिए खोलेंगे। इस दूरी के साथ हम AB के दोनों तरफ चाप खींचेंगे।
तीसरा चरण, परकार में ली गई दूरी में परिवर्तन किए बिना हम उसका नुकीला सिरा B पर रखेंगे और पहले चापों को बिंदु J और K पर काटते चाप खींचेंगे। चौथा चरण, अब हम J और K से जाती हुई रेखा JK खींचेंगे। यह रेखाखंड AB को C बिंदु पर प्रतिच्छेद करती है। यहाँ AC और BC बराबर है, यानी कि रेखा JK रेखाखंड AB के दो बराबर भाग करती है। इसी तरह यह रेखा AB पर लंब भी है, इसलिए हम कह सकते हैं कि प्राप्त रेखा JK रेखाखंड AB का लंब समद्विभाजक है। याद रहे कि परकार को आप आधे से अधिक दूरी के लिए खोलेंगे। यदि आप परकार को आधे से कम दूरी के लिए खोलेंगे तो चाप आपस में प्रतिच्छेद नहीं करेंगी। आज हमने सीखा रूलर और परकार के प्रयोग से लंब और लंब समद्विभाजक कैसे खींचे जा सकते हैं। अगले वीडियो में लंब और लंब समद्विभाजक के कुछ उदाहरण देखेंगे।